क्या आप जानते हैं कि फर्रुखाबाद कभी एक स्वतंत्र राज्य था? इसकी अपनी सीमाएँ थी। दोएव क्षेत्र होने के कारण यहाँ कृषि विकास की अपार संभावनाएँ थीं। यहाँ से विदेशी व्यापार भी होता था। नवाब मोहम्मद खान बंगश ने यहाँ लोगों के काम के अनुसार मोहल्ले बसाए थे, जैसे कपड़ा छपाई के लिए सधवाड़ा, आरतियों के लिए अड़तियान, व्यापारियों के लिए खतराना, मनी लैंडिंग के लिए रस्तोगियान आदि। मनी लैंडिंग का कार्य बहुत बड़े लेवल पर होता था। ईस्ट इंडिया कंपनी के आगमन से पहले फ्रांसीसी फर्रुखाबाद स्टेट में आकर कृषि ऋण बांटते थे। बदले में कृषि उपज जैसे गेहूँ, चना, जौ आदि अपने देशों को निर्यात करते थे। पेरिस के बिब्लियोथेक नेशनल में ऐसे कागजातों का मूल्यवान संग्रह रखा हुआ है। उसके अनुसार सत्रह सौ चौरासी में द बोइन सत्रह सौ चौरासी में महादजी सिंधिया की सेना का कमांदार बना। किसी कारण से वो ऋण वितरण के धंधे में आ गया। सत्रह सौ अट्ठासी में अलीगढ़ को अपना मुख्यालय बनाया। बोइन के समय अनेकों नील की खेती के बागान मालिक पहले से ही इस जिले में बसे थे। उनमें से एक एम जारदा भी था, लेकिन दू जारदा से इसका संबंध था या नहीं सिद्ध नहीं हो सका। इस समय अंग्रेज अवध में अपने को स्थापित करने की कोशिश कर रहे थे। अंग्रेजों को लगा कि दू जारदा उनके खिलाफ साजिश कर रहा है। असल में दू जारदा ने एटा के राजा महेंद्र सिंह के इलाके में अनेकों गांवों प्राप्त किए, जहां वो मारहरा में मकान बनवाकर रहने लगा। अलीगढ़, एटा व फर्रुखाबाद सहित उसके अनेकों नील के कारखाने थे। मुजफ्फरजंग की दरख्वास्त पर फर्रुखाबाद में सत्रह सौ अस्सी में एक अंग्रेज रेजिडेंट नियुक्त हुआ था, लेकिन दू जारदा को नहीं भगाया जा सका। परंतु माथत ड्यूक को अंशत सफलता मिली। दू जारदा को बर्बाद करने की पूरी कोशिश की गई। सत्रह सौ अट्ठासी के बाद दू जारदा का कोई उल्लेख नहीं मिलता। ऐसा समझना गलत होगा कि दू जारदा के मन में कोई वैमनस्य था। वास्तव में उसने सत्रह सौ अठहत्तर माइनस उन्यासी में अपना व्यापार शुरू करने के पहले ही अपना एक पार्टनर बना लिया था, नाम था लुई पेरी। यह शख्स अपने जीवन के अंत तक भारत में रहा। ऐसा लगता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के सुस्थापित अनेकों व्यापारियों से इसके संबंध थे। जेम्स ग्रांट, रॉबर्ट ग्रांट व स्टुअर्ट से बड़े पैमाने पर सहयोग चलता रहा होगा। प्राप्त दस्तावेजों से पता चलता है कि इसका व्यापार नील, तंबाकू, अनाज, कपड़ा, शोरा, नमक आदि से संबंधित पिलवा, पोरा, मारहरा, फर्रुखाबाद, जरारा, कासगंज, कोल, एटा तक फैला था। इनकी गतिविधियों का केंद्र फर्रुखाबाद होकर था, क्योंकि माल की ढुलाई काली नदी व गंगा नदी में बोट के द्वारा होती थी।
गंगा किनारे विश्रामगृह अर्थात विश्रातों का निर्माण धन्ना सेठों द्वारा करवाया। गवर्नर जनरल ने इन्हीं ग्रांट महोदय की सिफारिश 15 फर सत्रह सौ बयासी को नवाब फर्रुखाबाद से इस शर्त के साथ की थी कि प्रशासन व राजस्व से कोई सरोकार नहीं होगा। अगर कि ये सज्जन ही रॉबर्ट ग्रांट थे तो इन्हें सरफराजुद्दौला मुस्तकीम जग खिदमतगार शाह आलम बहादुर की उपाधि मिली थी। 8 मई सत्रह सौ बयासी को नवाब को आदेश दिया गया कि इनके तुर्की घोड़ों व दो ऊंटों की आवाजाही पर कोई दखल न दे। तालुका जरारा के जिन ग्यारह गांवों का जिक्र है, जरारा, निगोला, बझेड़ा, नैला, आंडला, ककोला, भनेड़ा, बमनी, कुंवरपुर, भोगपुर व उसवाड़ा। ये सभी गांव आज भी विद्यमान है। केवल एक गांव जो दूजारदा के नाम रखा गया था अभी भी पहचान के बाहर है। हो सकता है इस गांव का नाम बदल दिया गया हो या फिर कि जहानगढ़ या जहानगंज या हुसैनगढ़ या हुसैनगंज फतेहगढ़ पढ़ा जाता हो।